अस्सलामुअलैकुम and welcome back to Mas Cooks. आज की रेसिपी बहुत refreshing और बहुत कूल है। आज मैं दो रेसिपीज़ लेकर आई हूँ जो कि तरबूज की रेसिपीज़ है। तरबूज से हम बहुत ही refreshingdrink बना सकते हैं रमज़ान में। रमज़ान में तरबूज हमें ज़रूरी होता है। तो देखिए, हम तरबूज से दो तरह के ड्रिंक्स बनाएंगे और दोनों भी बहुत अच्छे और बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमें सब्ज़े के बीज को भिगा देना है कुछ पानी में। ये बहुत जल्दी भीग जाते हैं, 10 से 15 मिनट में ही भीग जाएंगे। उसके बाद में हम लेंगे 2 कप पानी, जिसमें कि हम 1 कप शक्कर पाउडर जो है उसको हम डिज़ोल्व कर देंगे, यानी कि शुगर सिरप बनाकर हम रख देंगे, इसको पकाएंगे नहीं। तो यहाँ पर 2 कप पानी में मैंने 1 कप शक्कर डाल दी। यहाँ पर मैंने शक्कर का पाउडर लिया, आप डायरेक्ट शक्कर भी ले सकते हैं। और हम इसको शक्कर को इसके अंदर घोल के साइड में रख देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे 1 लीटर दूध। इस दूध में हम जो शुगर सिरप हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रोज़ सिरप, 1 या 2 टेबलस्पून। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कैसे कलर चेंज हो रहा है, ये बिल्कुल पिंक कलर का हो जाएगा। रोज़ सिरप नहीं है तो आप रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं, लेकिन रोज़ सिरप से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। ये जो mohabbat ka sharbat जिसे कहते हैं, इसमें रोज़ सिरप ही होता है। तो हम लोग mohabbat ka sharbat बना रहे हैं, तो हम इसके अंदर रोज़ सिरप ही डालेंगे। इसके बाद में थोड़ा सा वनीला एसेंस डालेंगे। आप नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन किसी को दूध की स्मेल अगर अच्छी नहीं लगती है तो वो वनीला एसेंस थोड़ा सा डाल दें। इसको अच्छे से मिक्स कर लिए। इसके बाद में अब हम डालेंगे तरबूज। ये हमारे रमज़ान में बिल्कुल अहम चीज़ होती है, तो हम तरबूज के बारीक बारीक टुकड़े करके इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो देखिए तरबूज के टुकड़े हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। बीज अगर आपको लगता है कि निकाल दे तो आप निकाल दीजिए, लेकिन वैसे भी ये ऐसे भी अच्छा लगता है। कुछ लोग बीज को भी पसंद करते हैं। तो तरबूज को बारीक बारीक टुकड़ों में काट कर हम इसके अंदर डाल देंगे। आजकल तरबूज लाल ही आ रहे हैं, तो हमें लाल तरबूज ही यूज़ करना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने तरबूज को बारीक बारीक कट करके इसके अंदर डाल दिया। अगर आपको बीज निकालना है तो आप बीज निकाल कर डालिए।
बहुत refreshing और बहुत टेस्टी लगता है शरबत जब ठंडा ठंडा iftar में सर्व किया जाता है। आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। देखिए, इसके अंदर कुछ हम आइस क्यूब्स डालेंगे और जो सब्ज़ा हमने भिगाया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको सब्ज़ा नहीं पसंद है तो आप वो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये refreshing ड्रिंक्स में सब्ज़ा बहुत अच्छा लगता है। बस हमारा mohabbat ka sharbat बिल्कुल तैयार है। ठंडा ठंडा iftar में सर्व कीजिए और सबकी तारीफ़ें सुनिए और आप भी इंजॉय कीजिए। तो देखिए हमारा tarbooz ka Sharbat बन के बिल्कुल तैयार है। आप इसको सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए। दूसरी रेसिपी हमारी यहाँ पर है तरबूज के शरबत की, जिसमें कि हमें दूध का इस्तेमाल नहीं करना है। ये भी बहुत ज़्यादा कूल, हेल्दी और टेस्टी ड्रिंक है। तो चलिए हम tarbooz ka Sharbat बनाना स्टार्ट करते हैं। ये दिखने में इतना refreshing लगता है, तो रोज़ा खोलने के बाद ठंडा ठंडा सर्व करने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप दोनों भी शरबत ट्राई कीजिए। तो देखिए बहुत आसान है, तकरीबन सेम स्टेप्स है दोनों के। इसके लिए भी हमें सबसे पहले सब्ज़े सीड्स को भिगा देना है थोड़े पानी में। थोड़ी देर में अच्छे से भीग जाते हैं। इसके बाद में हम लेंगे तरबूज, उसको हम कट कर देंगे बीच से। बहुत ध्यान से कीजिएगा ये काम। तरबूज बड़ा होता है और इसके लिए हमें छुरी, तेज़ छुरी की ज़रूरत होती है, तो बहुत आसानी से इसको कट कर दीजिए। इसके बाद में उसको स्मॉल पीसेस में कट कर देंगे तरबूज को, बिल्कुल mohabbat ka sharbat की तरह ही, लेकिन बस हम इसमें दूध ऐड नहीं करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने तरबूज को कट कर दिया। अब हम यहाँ पर डालेंगे one third cup sugar powder. शक्कर को ग्राइंड कर लेंगे और वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। एक लीटर पानी ऐड करेंगे हम इसके अंदर, अच्छे से मिक्स कर देंगे। कुछ आइस क्यूब्स डालेंगे और यहाँ पर भी हमें रोज़ शरबत का यूज़ करना है। या तो हम यहाँ पर रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं या रोज़ शरबत भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है कम्प्लीटली। यहाँ पर मैं दोनों भी यूज़ कर रही हूँ। आप अगर चाहते हैं तो सिर्फ रोज़ शरबत भी ऐड कर सकते हैं या फिर सिर्फ रूह अफ़ज़ा भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दोनों भी शरबत थोड़े थोड़े ऐड करूँगी।
उसके बाद जो सब्ज़ा सीड्स थे हमारे, हमने वो डाल दिए। देखिए कितना Refreshing लग रहा है, एकदम रेड कलर का शरबत। जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं यहाँ पर रोज़ सिरप भी डाल रही हूँ। ऑप्शनल है, आपके पास वो अवेलेबल तो डालें, नहीं हो तो ना डालें। सिर्फ रूह अफ़ज़ा से भी अच्छा लगता है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए और ठंडा ठंडा iftar में सर्व कर दीजिए। इंजॉय कीजिए और लोगों की तारीफ़ें सुनिए और अगले दिन और बनाइए।
recipe अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए कि आप इसे कब बनाने वाले हैं और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो लाइक करना मत भूलें।